आज मैं आपके लिए कच्चे आम की बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आई हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक पाव कच्चे आम लिए हैं, इसे हम साफ़ धुल लेंगे। धुलने के बाद इसे हम छिल लेंगे। ये देखिए, इसे मैंने छिल लिया है, गुठली हटा दी है, इसे मैंने रफली ऐसे ही काट लिया है। अब यहाँ पे मैंने एक टीस्पून मोटी सौंफ ली है, एक टीस्पून मैंने साबुत धनिया ली है, वन फोर टीस्पून यहाँ पे मैंने जीरा लिया है और एक चुटकी मैंने इसमें मेथी ली है, एक चुटकी Mangrail ली है, Kalonji और एक लाल मिर्च। और थोड़ा थोड़ा मैंने तड़के के लिए भी वन फोर टीस्पून मोटी सौंफ, वन फोर टीस्पून धनिया, वन फोर टीस्पून जीरा, वन फोर टीस्पून मेथी और एक चुटकी हींग ली है। ये मैंने तड़के के लिए अलग से ली है। तो ये देखिए, सबसे पहले हमें इसका मसाला तैयार करना है जो कि बहुत ही टेस्टी चटपटा टेस्ट देगा। तो ये जो मैंने सारे मसाले बताए थे आपको, ये मैंने ऐड कर दिया है। मिर्च हम थोड़ी देर में यूज़ करेंगे, लाल मिर्च एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे इसे हम भून लेंगे। इसे एकदम तेज़ आंच पे एकदम ना करें, मीडियम फ्लेम पे ही भुनें। फिर ये साबुत लाल मिर्च इसमें ऐड कर देंगे। बस एक मिनट और लगेगा और इसमें से आप देखेंगे तीन मिनट में बहुत ही अच्छी मीडियम फ्लेम पे बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगेगी। तो तुरंत हम इसे निकाल लेंगे और इसे हमें दरदरा ग्राइंड कर लेना है। एकदम बारीक ग्राइंड ना करें, एकदम दरदरा ही ग्राइंड करें, तो इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये देखिए, इसे मैंने दरदरा ग्राइंड कर लिया है। कैसी धनिया दिख रही है, साबुत थोड़ी आधी टूटी आधी वैसी। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में एक टेबलस्पून सरसों का तेल ले लिया है, ज़्यादा तेल नहीं लगता है। और जो तड़के के लिए मैंने साबुत मसाले रखे थे ना, वो इसमें ऐड कर देंगे। तेल गरम हो गया है। बस यहाँ पे लाल मिर्च की जगह मैंने एक चुटकी हींग का यूज़ किया है, बाकी सारे मसाले वही हैं। तो इसको अच्छे से तड़कने देंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो ये जो आम मैंने छिल के काट के रखे थे वो इसमें ऐड कर देंगे। एक से दो मिनट के लिए इसे लगातार चलाते हुए पका लेंगे। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी ये रेसिपी बन जाती है। तो देखिए, इसे मिक्स कर लें अच्छे से ऑयल में दो मिनट के लिए। फिर हम इसमें नमक ऐड करेंगे। उससे क्या होगा कि आम बहुत ही जल्दी पक जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने काले नमक का यूज़ किया है आधा छोटा चम्मच, और थोड़ा सा सादे नमक का भी यूज़ किया है आधा छोटा चम्मच। काले नमक से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। एक मिनट के लिए और इसे पका लेंगे। तो आप देखेंगे कि आम बहुत ही जल्दी सॉफ्ट होने लगते हैं। कच्चे आम हैं ये, बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। नमक डालने के बाद और जल्दी ये सॉफ्ट होने लगते हैं।
मीडियम फ्लेम पे ही आप इसे पकाएं। ये देखिए, तो अब हम इसमें आधा कप गुड़ लेके ऐड कर देंगे, जिसे मैंने बारी बारीक एकदम तोड़ लिया है। आधा कप लिया है, 80 ग्राम होगा ये। और जैसा आपको मिठास पसंद हो आप उस हिसाब से गुड़ यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ा मीठा पसंद हो तो आप मीठा यूज़ कर सकते हैं। और इसमें अब हम आधा कप ही पानी लेके ऐड कर देंगे। तो ये देखिए, अब इसमें उबाल आने लगा है। तो जो मसाला मैंने दरदरा ग्राइंड करके रखा था वो इसमें ऐड कर देंगे। और इसमें आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च भी ऐड कर देंगे। इससे क्या होगा कि बहुत ही अच्छा कलर आता है। तो ये ऑप्शनल है, लेकिन इससे कलर अच्छा आता है कश्मीरी लाल मिर्च से, तो मैंने ऐड कर दिया है। तो देखिए, इसमें बहुत ही अच्छा उबाल आ रहा है। तो अब हम इसे ढक देंगे। ढक के पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसे पकने देंगे। तो इससे क्या होगा कि आम भी सॉफ्ट हो जाएंगे और ये थोड़ा गाढ़ा भी हो जाएगा। तो इसका ढक्कन मैंने हटा दिया है पाँच मिनट के बाद। और एक से दो मिनट और हम इसे पकाएंगे बिना ढके ही, मीडियम टू हाई फ्लेम पे। ये देखिए, आम एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं। बस इसे हमें थोड़ा गाढ़ा करना है। एक से दो मिनट के लिए और पका लेंगे। तो आप देखेंगे अपने आप ये थोड़ा गाढ़ा होने लगेगा। बहुत ही टेस्टी लगता है चटपटा। तो अब ये थोड़ा थिक हो गया है। तो अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे, क्योंकि जब ये एकदम नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आता है ना, तो ये अपने आप थोड़ा और थिक हो जाता है। तो अभी आप बंद कर दें गैस की फ्लेम और इसे नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आने दें। तो ये देखिए, ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आ गया है और कैसे ये थिक हो गया है। और ये बहुत ही टेस्टी कच्चे आम की खट्टी मीठी launji बनके तैयार हो गई है। अब इसे आप किसी भी बर्तन में लेके फ्रिज में स्टोर करें। ये एक से दो महीने तक फ्रिज में ख़राब नहीं होगी एकदम। ये देखिए, ये जो साबुत मसाले मैंने दरदरे कूटे थे, कितने अच्छे लग रहे हैं इसमें। तो आप इस तरह से बनाएं खट्टी मीठी launji, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी।